हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ अन्वी सूद आपका स्वागत है हमारे चैनल में जहां एक तरफ देश में योध्या मामले को लेकर गहमा गहमी बनी हुई थी तो इसी बीश देश के प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी का ध्यान एक छोटे से बच्चे ने अपनी और कर लिया है बीते दिनों हमने आपको बताया था कि बॉल्वोड आक्टरस गुलपनाग ने ट्वीटर पर एक वीडियो शियर किया था जो कि उनके छोटे से बेटे निहाल का था इस वीडियो में गुलपनाग प्येम मोधी की कवर फोटो वाली एक मैगजीन दिखाते हुए अपने बेटे से पूछती हैं कि वो कौन है जिसके जवाब में निहाल कहते हैं मोधी जी मोधी जी और तुरंदी अपने देश के प्रधानमंत्री को पहचान लेते हैं इस क्यूट से वीडियो को देख प्येम मोधी भी कुछ कहने से खुद को रोक नहीं पाते हैं प्येम मोधी ट्वीट करते हैं कि बहुत ही प्यारा नन्ने निहाल को मेरा आशिरवाद जरूर देना हरो शेतर में जिसमें वो जाना चाहता है उसके लिए धेट सारी शबकाम ना है आप में उसे एक अच्छा मेंटर और गाइड जरूर मिलेगा खेर इस वीडियो से प्येम मोधी तो काफे खुश दिखाई दे रही है लेकिन लोगों ने गुलपनाग पर निशाना साथ ना शुरू कर दिया है चलिए पहले आपको कुछ ट्वीट्स दिखा देते हैं आप तो आम आदमी पार्टी की हैं तो इस तरह क्यों कर रही हैं? भाजपा में शामी होने का प्लैन है क्या? वाग गुलपनाग पुरानी आदते मुश्किल से जाती है अपने निर्दोश बच्चे का इस्तमाल मत करो अपने राशनीतिक करियर में आपने मोधी जी के खिलाव काम किया और बोला और अब उन्हें प्रभावित करने के लिए इस तरह की स्वस्तीन और टंकी का उप्योग कर रही है तो आप देख सकते हैं कि लोगोंने गुलपनाग को चूल करना शुरू कर दिया है और लोग ऐसा क्यूं कह रही हैं ये तो आप समझी गए होंगे दरसल 2014 में गुलपनाग चंडिगर लोग सबासीर से आमादमी पार्टी की उमीदवार रहे चुकी है यही वज़ा है कि लोगोंने उनके इस वीडियो शेयर करनी का अलग-अलग मतलब निकालना शुरू कर दिया है लोगों को लग रहा है कि इस वीडियो के जरिये वो अप प्ये मोदी को इंप्रेस करनी की कोशिश कर रही है और यह वीडियो उनका publicity stunt है बता दें कि खुद को ट्रोल होता देख गुलपनाग ने अपने statement से ट्रोलर्स की बोलती बंद कर दी है और ट्वीट करते हुए लिखा की Well, इस बारे में आपकी क्या राय है बच्चे की एक वीडियो को लेकर गुलपनाग को लोगों का ट्रोल करना सही है या नहीं हमें कमेंट करके ज़रूर करताएं